सुबो सुबो उठते ही अगर इसने सारे सुन्दर सुन्दर फूल देखने को मिले तो सारा दिन बहुत अच्छा गुजरता है फ्रेंज तो मैं तो उठने के साथ साथ ही अपने बारांदे में आ जाती हूँ और अपने फूलों को देखती हूँ वही से गूट मॉर्निंग फ्रेंज कैसे हैं आप सब आसा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे तो आज है वेनस डे और अभी मैं नास्ता कर रही हूँ तो आज सब के लिए था रोटी सबजी और मैं खा रही हूँ देखिए मूडी और ये डाल तो फ्रेंज देखे ये किस तरीके से लाल लाल हो गई नहीं पिली पिली हो गई है यहां पर मैंने म्यूट कर दिया वीडियो को क्योंकि ना कहां से पता नहीं जो बड़ी वाली ग्रास ओपर होती है वो आ गई थी इतना शोर कर रही थी इसलिए एक तो बारिस के कारण पूरा घर अंधेरा था तो यह करेला है मुझे रूमी ने दिया था उसके घर का है तो आज है वेनस डे और अभी बच्चों हैं सारे नो तो सबजी वगएरा मैंने काट कर रख दी है तो अभी जाओंगी पापा का रूम साफ करूंगी तो आज कल एक्चुली काच कल करूंगी बोला था ना पर जैसे कुछ स्पिस तो फ्रेंस देखे ये मैं आ गई हूँ पापा के रूम में तो अभी काम स्टार्ट करती हूँ क्योंकि मैंने अभी तक खाना नहीं बनाया है नाया ही नहीं है तो खाना कहां से बनाओंगी तो देखे टीबी को सबसे पहले ढख दूंगी और अच्छी तरीके से उपर में थोड़े बहुत मकरी के जाले होंगे तो उसे जाड़ दूंगी क्योंकि संडे टू संडे में यही मेरा काम रहता है पूरे घर को अच्छे से क्लीन करना तो इतना गंदा नहीं रहता है घर बट हाँ फलोर पे ना डेली की डेली चीटी जो है ना वो मिट्टी निकालती है क ने कोने में वाल के साइड साइडे से में तो वो मुझे बहुत डेली जाड़ो अच्छे से लगाना पड़ता है तो अभी देखे जाड़ लिया है मैंने पूरा रूम अच्छी तरीके से तो अभी ए टीवी के सामने पापा का जो पैशर का मशीन है वो है डवाई वगेरा जो भी है सारा को छटा लोंगी और अच्छे से क्लीन कर लोंगी थोड़ा बहुत दस्ट गिरा है ना अभी तो इसलिए और ये टीवी का कबर और कपड़े मेंने सारा कुछ धोया था उस दिन ना जिस दिन मैंने मेरा रूम भी क्लीन किया था कपड़े भी धोये थे तो उस यहां से लेने के लिए कोई भी सामान तो इसलिए टीबी के सामने ही रखते हैं तो चलिए अभी में यह क्लीन कर लेती हूँ और हाँ फ्रेंज आप सभी से एक रिक्वेस्ट है वस थोड़ा सा सपोर्ट दीजे मुझे अपना प्लीज चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्रा लेती हूँ तो फ्रेंज यह बैट के नीचे ना जो इससे पहले वारी मेरी जो गेस चुला थी वो रखी हुई है तो यह ऑटोमेटिक वाली थी ना तो यह दुकान दर ने वो लकी नहीं बनेगी तो फिर मैंने दूसरी वाली लेली स्टील वाली लेली थी नहीं तो यह पापा ना कोशिस करते हैं बनाने की तो इसलिए यह पापा ने यहीं पर रखा है तो अभी पापा का रूम अच्छे तरीके से जारू लगा लूँगी और बैट के नीचे से तो इतने सारे मिट्टी निकली है जो कि चीटी ना डेली निकालती है और यह देखे कितन सारे मिट्टी निकली है तो अभी मैं इन्हें अच्छी तरीके से जारू लगा कर चली जाओंगी पोचा लगा लूँगी उसके बाद जाओंगी नहाने के लिए तो चलिए मैं अच्छी तरीके से अभी पोचा वगेरा लगा लेती हूं लगा करा लगा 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 लेती है और लगा लगाने का लूँगी तरीके बात लिएर लगाया हूं झाल झाल पापा का रूम साफ कर लिया है और पोच्छा लगा ली है तो अभी फटा फट से मेरा रूम ठीक कर लूँगी थोड़े कपड़े इदर रही जाते हैं जिसके इसके उपर देखिए तो रही जाते हैं तो उन्हें ठीक करना है और उन्हें ठीक करने के बाद ये रूम भी तो फ्रेंस यह हमारा आज का लंच यह भात करेला यह पोटल और इसके साथ था करेला भाज़ा तो फ्रेंस यह देखकर किसको किसको अपना बज़पन याद आ गया हम लोग बहुत खाते थे यह तो आज दिसु के पापा लेकर आया है शायद उन्हें वहाँ पर मिल गया तो मिलता नहीं आज कल इतना इज़ी ली तो यह साम को मैंने पास्ता बनाया था उस दिन तो पास्ता लाई थी ना उसमें से थोड़ी सी बज गई थी तो वही बनाई है मैं और दिसु के पापा खा रहे है तो दिसु ने अभी जस्ट दूद और बिस्किट खाए थी तो उसे पास्ता नहीं खाना बोली वह तो उसन